भाई दंगल टीवी पर शुरू हुआ एक नया सीरियल and let me tell you it's doing pretty well हम बात कर रहे हैं सीरियल सासु मा ने मेरी कदर मा जानी जादा तर बहुओं का यही स्टेटस होता है बहराल यहाँ पर जो बहुरानी है वो उपवास कर रही है ताकि उसके पती की नौकरी लग जाए लेकिन सासु मा चाहती है कि इस वरत पर भंग लग जाए ताकि बेटे की नौकरी ना हो यहाँ है ना कि नौकरी लग जाएगी तो बेटा घर से बाहर जो चला जाएगा हिलो जी भाई छोटे परदे पर एक और सासुमा की एंट्री होगी है उस सासुमा का नाम है बबली जी सासुमा का नाम बबली हो वो कितनी बबली होगी बाप रे बाप दयारे दया वो अपनी बहु को जीने नहीं देगी एक पल के लिए भी और देखिये कुछ ऐसा ही हो रहा है अभी तो इनकी किटी पार्टी है जैसे आगे के एपसोर्ड में आप देखेंगे तो वो किटी पार्टी के लिए मैंने खाना बनाये और उसमें हमने अभी बहुत सारे समोसे जले भी और अभी हमने सीन में रियल में हमने वो बनाये बेसन के पकोड़े बबली की बहु का नाम है पल्लवी और पल्लवी ने अपने पती को जल्दी से जल्दी नौकरी लग जाए इसलिए वरत रखा है अब बबली सासुमा अपनी बहुरानी का वत तोड़ ना चाहती है तभी तो सर पे आटे का डबबा गिरा दिया और जिब बेचारी एकदम से हाफने लगी तो उसे पानी भी पिला दिया मैं अपना वरत तोड़ना नहीं चाहती और ये मेरा वरत तोड़ने पर लगी हुई है तो मैं पानी वानी कुछ नहीं पी सकती इसलिए हमने ये सब किया पलवी को याद आ गया के मेरा तो वरत है उसने पानी को मुझ से निकाल दिया और माता राने से माफी मागने लग गई फ्क्यर बबली सासुमा का ये वाला प्लान तो फेल हो गया अब बबली सासुमा को लगता है के अगर अर्नव याने की पल्लवी के पती को नौकरी लग गई तो वो बंबई चला जाएगा वो भी पल्लवी को लेकर और सासुमा यहाँ पर अकेले रह जाएगी इसलिए तो वो यह सब कर रही है अब नई नवेली बहु के गहने भी सासुमा ने रख लिये हैं अमरी बहुरिया को बहुत बुरी आदत है उस सारे गहने जो अगर भी रखती है तो इसलिए इके सारे गहने मैं भी हम पहन लेते हैं और पूरा भरपान दिख रहा है जैसे आपको और इके गले में कान में कचु नहीं देंगे काय की यह संभाल नहीं सकते बेचारी बहुरानी ऐसे ही किचन में खाना बना रही है माई के वाले भी आए हैं वो अपनी बेटी की मदद कर रही है की मदद कर रहे है उतो हमने तो बोला नहीं औरो ने मुझसे कहा कि वो मेरी मदद करना चाहेंगे तो मैंने कहा okay thank you आप कर सकते हैं तो हमने साथ में खाना बनाना शुरू कि और तब तक ही आ गई अब बहू कैसे अपनी बबली सासुमा को हर पल मात देगी या फिर खुद उससे हारेगी इनका कहना है कि ये खेल तो भई टॉमेंजेरी वाला है तो देखने में बड़ा मज़ा आएगा अब आगे क्या होगा क्या हम ऐसा ट्विस्ट दिखाएंगे वा आपको देखना पड़ेगा हिम मॉंबे से कैमरमेन सुजीत मिश्रा के साथ एबिपी न्यूज रिपोर्ट एबिपी न्यूज आपको रखे आगे